Hello friends, welcome to my channel Radhe Radhe crochet. तो आज हम क्रोशिए से ये बाल गोपाल जी का बेबी सूट बनाएंगे। देखिए ये हम जो बनाएंगे वो आठ और नौ नंबर कान्हा जी को आ जाएगा, वो वाला बनाएंगे। देखिए पहले मैं आपको गोपाल जी को पहनाया हुआ दिखा देती हूँ। देखिए ये गोपाल जी हमारे नौ नंबर के हैं, लेकिन आप ये बनाएंगे तो आठ नंबर कान्हा जी को भी ये आ जाएगा। तो देखिए इस तरह का ये है। और अब हम ये देख लेंगे, ये मैंने जो है बेबी सूट ये पाँच नंबर कान्हा जी का बनाया है, लेकिन ये चार नंबर को भी आ जाएगा। और ये वाला जो है वो जीरो और एक नंबर कान्हा जी का है। तो इन चारों की वीडियो अलग अलग अपलोड हो चुकी है। देखिए कैप की वीडियो अलग होती है, इसके भी कैप की अलग है और इन दोनों के भी अलग अलग वीडियो है। तो इसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा और आप चाहे तो हमें इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं, इसका भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। तो इसका भी मैंने दो कलर में बनाया था। देखिए एक और ये वाला कलर बनाया, क्योंकि आप जब बनाने बैठते हैं तो कलर कॉम्बिनेशन का बहुत हमें कंफ्यूज रहता है कौन सा कलर बनाए, इसलिए मैं आपको दिखाती हूँ। ये दोनों पाँच नंबर कान्हा जी का ही है। देखिए तो ये दोनों ये था और जीरो और एक नंबर में ये वाला कलर एक और था। तो आप जो भी बनाना चाहे। और मैंने केप वाला जंपसूट भी बनाया है बाल गोपाल जी के लिए। देखिए ये पाँच नंबर गोपाल जी का है और ये वाला जो है वो दो और तीन नंबर कान्हा जी को आ जाएगा और ये वाला चार नंबर को भी आ जाएगा, चार और पाँच नंबर को। और ये जो है वो दो और तीन नंबर कान्हा जी के लिए है। तो इन सारी वीडियो की लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। और देखिए मैंने एक अपनी चैनल पे आगे ये मंकी कैप बनाया है, ये भी चार और पाँच नंबर कान्हा जी का है। और ये वाला जो है वो आठ और नौ नंबर कान्हा जी के लिए है। देखिए ये वाला। तो इन सारे की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। और ये वाला जो बेबी सूट है जो हमने कान्हा जी को पहना करके रखा है, इस वाले बेबी सूट को हम इस तरह से यहाँ से खोल सकते हैं। ये पहनाया है वो सेम इसी तरह का है, तो इसकी चोली इस तरह से अलग हो जाती है। देखिए तो पहले हम चोली बनाना स्टार्ट करते हैं, इसके बाद ये बाहर वाला हिस्सा बनाएंगे। तो ये वाली चोली हम बनाना स्टार्ट करेंगे। देखिए हम येलो कलर से चोली बनाएंगे और बाहर हम पिंक कलर से बनाएंगे। देखिए ये वाले दोनों कलर से हम बनाएंगे। ये अंदर वाली चोली है वो येलो कलर की है और ये वाला पिंक कलर है। देखिए और मैंने ओसवाल कंपनी का ये वाला वूल यूज़ किया है और ये बॉल में आता है। बहुत सारे लोग पूछते हैं कि मैम आप कौन सा वाला वूल यूज़ करते हो, और ये आपको बहुत ही इजीली आपको मटेरियल्स के शॉप पे मिल जाएगा। ओसवाल कंपनी का वूल बहुत ही अच्छा आता है। देखिए इस तरह से हम नोट लगा देंगे। इसके बाद हम ग्यारह नंबर का क्रोशिया यूज़ करेंगे इसमें।
तो अब हम यहाँ पर एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, इस तरह से हम चेन बनाएंगे। और चेन बनाते वक्त हम हाथ एकदम से लूज रखेंगे, टाइट बिल्कुल नहीं बनाएंगे चेन। तो इस तरह से हम 21 चेन बनाएंगे। तो हमने 21 चेन बना ली और अब तीन चेन हम एक्स्ट्रा बनाएंगे, एक, दो और तीन। टोटल हमारी 24 चेन आएगी, 24 चेन आएगी। अब हम तीन चेन छोड़ देंगे और चौथी वाली में डाल करके डबल क्रोशा बनाएंगे। और अब हमारी हर एक चेन में हम एक एक बार डबल क्रोशा बनाते जाएंगे। देखिए इस तरह से हर एक चेन में एक एक बार। तो 21 चेन थी तो हमारा 21 ए आएगा डबल क्रोशा और एक हमारे तीन की चेन। तो टोटल हमारे पास पहले राउंड में 22 डबल क्रोशे आ जाएंगे तीन की चेन को साथ मिला करके। तो देखिए ये हमने 22 बार डबल क्रोशा बना लिया। तीन की चेन को साथ में गिनेंगे हम। और अब हम एक, दो और तीन, तीन चेन लेकर के पलट लेंगे। और देखिए पहले के ऊपर हमारे तीन की चेन आई इसी के ऊपर, तो इस वाली चेन में नहीं बनाएंगे और नेक्स्ट वाली चेन में जा करके डबल क्रोशा बनाएंगे, एक ही चेन में दो बार। देखिए फिर से नेक्स्ट वाली चेन में दो बार। हर एक चेन में हम दो दो बार बनाएंगे, सिर्फ शुरू में और एंड में दो जगह ही एक एक बनाएंगे। देखिए हर एक चेन में हम दो दो बार डबल क्रोशा बनाएंगे। शुरू में हमने एक बनाया और एक हमारी ये वाली तीन की चेन है इसके ऊपर हम एक बार बनाएंगे, बाकी सब में दो दो बनाएंगे। तो ये हमारे दूसरे राउंड में जो हमारे डबल क्रोशे है वो 42 आ जाएंगे, बयालीस आ जाएंगे ये हमारे डबल क्रोशे, क्योंकि हमने आखिरी में जो हमारे आने चाहिए वो 44 आने चाहिए, लेकिन शुरू में एक बनाया और बाद में हमने एक बनाया है एंड में, तो ये हमारे बयालीस होंगे, 42। तो इस तरह से आप हर एक चेन में दो दो बार बना लीजिए। तो देखिए दूसरा राउंड हमारा पूरा हो गया। यहाँ यहाँ पर एंड में भी हमने दो बार बनाया और ये जो हमारी चेन है तो आखिरी में हमें इस चेन में एक बार डबल क्रोशा बनाना है। तो ये हमारा दूसरा राउंड पूरा हो गया और दूसरे राउंड में हमारे पास 42 डबल क्रोशे हो गए, बयालीस। और अब हम तीन चेन लेकर के फिर से पलट लेंगे और इसी के नीचे नहीं बनाएंगे, नेक्स्ट वाली चेन में बनाएंगे डबल क्रोशिया। एक बार बनाया और दो बार बनाया, एक हमने तीन की चेन और दो बार डबल क्रोशा बनाया, तो टोटल हमारे तीन हो गए। अब हम चौथी चेन में जा करके एक ही चेन में दो बार बनाएंगे, एक और ये दो। देखिए तीन चेन में एक एक और चौथी चेन में जा करके दो। और अब हमें यहाँ पर फिर से एक, दो, नेक्स्ट चेन में बना रहे, सेम चेन में हमने नहीं बनाया। देखिए तीनों हमने अलग अलग बनाया है, ये चार और ये पाँच, पांच चेन में हम अलग अलग डबल क्रोशिया बनाएंगे। देखिए यहाँ पर हमने बढ़ाया था, दो बनाया था एक ही चेन में, इसके बाद हमने पांच अलग अलग बनाया है। और अब हम ये छठी वाली चेन में जा कर के दो बनाएंगे। तो अब ये राउंड हमारा इसी तरह से बनेगा, पांच चेन में हम एक एक डबल क्रोशिया बनाएंगे और छठी वाली चेन में जा कर के दो बनाएंगे। तो आगे भी इसी तरह से होगा। तो देखिए हमारा ये तीसरा राउंड है और यहाँ पर हमने दो बना लिया है देखिए, और इसके बाद दो हमारे अलग अलग होंगे, एक एक डबल क्रोशे के ऊपर एक एक। देखिए एक हो गया और एक हमारा इस चेन के ऊपर। तो ये तीसरा राउंड था हमारा। और देखिए तीसरे राउंड में हमने सात इंक्रीज कर दिए हैं। देखिए पहला यहाँ पर बनाया था दो हमने, तो ये एक, यहाँ पर दो, तीन, चार, पाँच, छः और सात। तो अगले राउंड में हमारे पास दूसरे राउंड में बयालीस था, इसमें हमने सात इंक्रीज कर दिए, तो ये हमारे पास उनचास आ गया है, फोर्टी नाइन आ गया है डबल क्रोशिया तीसरे राउंड में। तो अब हम यहाँ पर से एक, दो और तीन, तीन चेन लेकर के पलट लेंगे और इसके बाद हम नेक्स्ट वाली इसी के नीचे नहीं बनाएंगे और नेक्स्ट वाली चेन में हम एक और दो, तीन चेन हमने, सॉरी तीन चेन ली पहले और फिर दो एक एक बनाए तो तीन हो गए। और अब फिर से चौथी चेन में जा कर के हम दो बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। देखिए इस तरह से तीन में एक एक और चौथी में जा कर के दो, एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। छः चेन में हमने अलग अलग बनाया है। देखिए यहाँ पर हमने बढ़ाया था तीन के बाद चौथी चेन में, बाद में हमने छः में अलग अलग बनाया। अब हम सातवीं चेन में जा कर के सेवन्थ में हम दो बनाएंगे। तो ये राउंड हमारा इसी तरह से बनेगा। छः में हम एक एक बार बनाएंगे और सातवीं चेन में जा कर के दो बनाएंगे। देखिए अब हम सात एक एक बनाएंगे और सातवीं सॉरी छः हम एक एक बनाएंगे और सातवीं चेन में जा कर के दो बनाएंगे। तो ये राउंड हमारा इसी तरह से कंप्लीट होगा। और ये राउंड हमारा एक, दो, तीन और चार, ये चौथा राउंड है हमारा चोली का।
तो देखिए यह हमारा राउंड चौथा है, यहाँ पर हमने दो बढ़ा लिए। इसके बाद हमारे तीन डबल क्रोशे अलग अलग बनेंगे। देखिए यहाँ पर हमारा इंक्रीज हुआ है, तो इसके बाद हम तीन बार अलग अलग चेन में बनाएंगे। तो ये हमारा डबल क्रोशे के ऊपर आया और आखिरी वाला हमारा चेन के ऊपर डबल क्रोशिया बनेगा। तो देखिए फिर से हमने इस राउंड में सात और प्लस कर दिया है, सात इंक्रीज कर दिया है। तो ये हमारे पास उन उनचास था, तो इस अब हमारे चौथे राउंड में हमारे छप्पन हो गए हैं, फिफ्टी सिक्स हो गए हैं, फिर से सात हमारे प्लस हो गए हैं। तो अब हम यहाँ से पांचवा राउंड स्टार्ट करेंगे, एक दो और तीन। और अब हमें पांचवें राउंड में जो प्लस करना है वो हमारे दो ही हम इसमें बढ़ाएंगे, पूरे राउंड में सिर्फ दो ही बढ़ाएंगे। तो ये हमारे अट्ठावन हो जाएंगे और ये राउंड हमारा आखिरी होगा। इसके बाद हम ये जो बाजू वाली जगह छोड़ते हैं, देखिए चोली के जो ये बाजू वाली जगह है इसका होल छोड़ते हैं, आर्म होल, तो इसकी जगह हम छोड़ेंगे। तो ये हमारा चोली का आखिरी राउंड है। तो इसमें हम पहले एक हमने तीन की चेन ली, नेक्स्ट वाले में डाल करके डबल क्रोशिया, देखिए इसी के नीचे हमने नहीं बनाया है, नेक्स्ट वाले में डाला है। तो अब हमें यहाँ पर तेरह चेन में एक एक बनाना है। देखिए इस तरह से हर एक चेन में एक एक बार ही, देखिए इस तरह से तेरह हम एक एक बनाएंगे, तीन की चेन को साथ में गिनेंगे। तो देखिए हमने तेरह में एक एक बना लिया। अब ये हमारी चौदहवीं चेन है, तो इसमें हम दो बार बनाएंगे। देखिए यहाँ पर हमने एक बढ़ा दिया और अब हम इसके बाद सत्ताईस चेन में और एक एक बार बनाएंगे, ट्वेंटी सेवन बनाएंगे और इसके बाद ट्वेंटी एट चेन में हम दो बार बनाएंगे, एक वहाँ पर बढ़ाएंगे। देखिए यहाँ पर दो लेने के बाद हम सत्ताईस डबल क्रोशे एक एक बनाएंगे। देखिए यहाँ पर, तो देखिए हमने सत्ताईस बार एक एक बना लिया है और अब हम अट्ठाईसवीं चेन में एक ही चेन में दो बार बनाएंगे। तो एक हम यहाँ पर बढ़ा देंगे। पहले एक हमने शुरू में तेरह लेने के बाद बढ़ाया और एक हमने यहाँ पर बढ़ा दिया। इसके बाद जो हमारी चौदह चेन बची है इसमें हम फिर से एक एक बार डबल क्रोशिया बना लेंगे। तो इसी तरह से हमारा इस राउंड जो बना है इसमें हमने दो ही प्लस किया है, तो इसके लिए हमारा फिफ्टी एट डबल क्रोशिया आ गया है। पहले राउंड में हमारे देखिए चौथे राउंड में हमारे फिफ्टी सिक्स थे तो दो हमने प्लस कर दिए। तो अब इसी तरह से हम डबल क्रोशिया करते हुए यहाँ तक आ जाएंगे। तो देखिए हमारे पांच राउंड कंप्लीट हो गए हैं। अब हम यहाँ पर एक दो और तीन, तीन चेन लेकर के पलट लेंगे और अब हम यहाँ पर डबल क्रोशिया बनाएंगे। एक दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। छः बनाएंगे, लेकिन ये सात होंगे हमारे, एक हमारे तीन की चेन। तो एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और सात, सात हो गए। अब हम यहाँ पर बाजू वाला हॉल छोड़ेंगे, तो इसके लिए हम एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह और चौदह और पंद्रहवीं चेन में जाकर के हम डबल क्रोशिया बनाएंगे। हमने यहाँ पर फोर्टीन चेन स्किप की है, देखिए चौदह चेन हमने छोड़ दी है और यहाँ पर पंद्रहवीं चेन में जाकर के डबल क्रोशिया बनाया है। और अब हमें यहाँ पर डबल क्रोशिया बनाना है सोलह, सिक्सटीन डबल क्रोशिया अब हम यहाँ पर बनाएंगे। देखिए चार हमने बना लिया, तो आप यहाँ पर बना लीजिए। तो देखिए हमने पीछे वाले हिस्से के लिए हमने सोलह बार यहाँ पर डबल क्रोशिया बना लिए है, देखिए यहाँ पर सिक्सटीन। और अब हम फिर से बाजू वाली जगह छोड़ेंगे, तो एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह और पंद्रह। पंद्रहवीं चेन में जा कर के फिर से हमने डबल क्रोशिया बनाया। और अब हम फिर से यहाँ पर सात बार डबल क्रोशिया बनाएंगे, तो ये आगे के दोनों साइड के हमारे चौदह हो गए और पीछे हमारे सोलह हो गए, तो ये हमारे थर्टी हो गए, डबल क्रोशे तीस हो गए हैं, छः हो गए। अब हमारा सातवां चेन के ऊपर आएगा। तो देखिए मैं आपको दिखाती हूँ इस तरह से, देखिए सात और सात यहाँ पर चौदह और पीछे के लिए हमने सोलह रखा था। तो अब हमारे पास ये जो हमारे तीस डबल क्रोशे है, इसी के साथ हम थर्टी के साथ ही और दो रो बनाएंगे इसी के नीचे। हम अब बढ़ाएंगे भी नहीं और कम भी नहीं करेंगे। तो देखिए यहाँ से ही हम देखिए यहाँ हमने ये राउंड पूरा किया था, इसी जगह से हम तीन चेन लेंगे और यहाँ पर डबल क्रोशिया बनाएंगे। हर एक चेन के ऊपर एक एक डबल क्रोशिया, कम या ज़्यादा कुछ भी नहीं करना है। और ऐसे ही हम एक रो एक कंप्लीट करेंगे और एक रो इसके बाद बनाएंगे। तो हर एक डबल क्रोशे के ऊपर एक एक डबल क्रोशिया। तो ये हमारी चोली हो गई कंप्लीट। देखिए एक रो बना लेंगे, इसके बाद और एक रो। तो देखिए हमारी चोली कंप्लीट हो गई है। मैंने और दो रो बना ली है, बाजू वाली रो ये जो हमने रो बनाई इसके बाद दो बनाई है। तो देखिए टोटल रो हमारी चोली में कितनी है, एक दो तीन चार पाँच छः सात और आठ। टोटल रो हमारे आठ बनी है। और आप इतनी चोली बना करके अपने कान्हा जी को पहना लीजिए। ये दो राउंड ना बनाए, इसे पहले बना लीजिए।
सॉरी पहना दीजिए, क्योंकि आपको पता चल जाएगा कि आपके कान्हा जी को किस तरह से आती है। अगर कोई प्रॉब्लम है तो आप वहाँ से ही कम या ज़्यादा कर सकते हैं। इसीलिए ये दो राउंड ना बनाएं, इससे पहले ही आप अपने कान्हा जी को पहना करके देख लीजिए। तो अब हम इसकी ये बाजू बनाएंगे। तो देखिए अब हम इसकी बाजू बनाना स्टार्ट करेंगे। तो इस वाले डबल क्रोशे से करेंगे। देखिए यहाँ पर जो हमने सात बन, सात बनाए थे जो डबल क्रोशे, इसका जो ये वाला पहला वाला डबल क्रोशा है इसको उठाएंगे और इस धागे में हम नोट लगा देंगे और इसी डबल क्रोशे के ऊपर से हम स्टार्ट करेंगे बाजू बनाना। एक, दो और तीन, तीन चेन हमने बना ली। और अब इसी डबल क्रोशे के ऊपर देखिए इसी के ऊपर हम डालेंगे और यहाँ पर से डबल क्रोशा बनाएंगे, लेकिन कंप्लीट नहीं करेंगे, दो लूप क्रोशे में रहने देंगे। और अब फिर से आगे वाला जो हमारा हॉल है, देखिए ये वाला, ये जो पहला दिखाई देता है, इस वाले हॉल में हम डालेंगे और फिर से आगे के दो निकाल देंगे। सॉरी, फिर से बनाएंगे। ये लिया, आगे के दो निकाल दिए और अब फिर से लूप लिया, हॉल में डाला और फिर से आगे के दो निकाल दिए और अब हम तीनों को एक साथ निकाल देंगे। तो इस तरह से हम बनाएंगे। और अब फिर से आगे इसी तरह से दो निकाल दिए, फिर से लूप लिया, नेक्स्ट चेन में डाला, फिर से दो निकाल दिए और फिर से तीनों को एक साथ निकाल दिया। तो इस तरह से हमें दो बार बनाना है ताकि हम दो में से एक कर पाए। देखिए दो में से हमने एक कर दिया है। और अब हम यहाँ पर डबल क्रोशिया बनाएंगे। एक, हर एक चेन में एक एक बार बनाना है। अब हमें दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ और ये दस। दस बार हमने कर लिया। और अब हम यहाँ पर देखिए फिर से आगे इस तरह से चेन में डाला, आगे के दो निकाल दिए, फिर से नेक्स्ट चेन में डाला, फिर से आगे के दो निकाल दिए और फिर हम तीनों को एक साथ निकाल देंगे। फिर इस वाले हॉल में डालेंगे, देखिए यहाँ पर फिर से इसी तरह से आगे के दो निकाल दिए और अब ये वाला डबल क्रोशा लेंगे। देखिए पीछे हमने जो सिक्सटीन बनाए थे सोलह, इसका हम पहला वाला डबल क्रोशा, यहाँ पर हमने जो सात बनाया था इसका पहला वाला डबल क्रोशा लिया। अब हम जो ये वाला पीछे हमने जो सिक्सटीन बनाया था इसका पहला वाला डबल क्रोशा लेंगे। तो ये वाला उठाएंगे और इसके ऊपर एक बार इसी तरह से करेंगे और अब हम तीनों को एक साथ निकाल देंगे और फिर से इसी डबल क्रोशे के ऊपर और एक बार डबल क्रोशा बनाएंगे और अब हम राउंड को जॉइंट कर देंगे। तीसरी चेन में डाल करके स्लिप स्टिच से जॉइंट कर देंगे। देखिए और अब फिर से इसी के ऊपर तीन चेन बनाएंगे और अब हम आगे वाली चेन में डाल करके इस तरह से कंप्लीट नहीं करेंगे, दो लूप क्रोशे में रहने देंगे। फिर से नेक्स्ट वाली चेन में डाल करके आगे के दो निकाल देंगे और फिर हम तीनों को एक साथ निकाल देंगे। तो ये फिर से हमने दो में से एक कर दिया और अब हम यहाँ पर एक एक डबल क्रोशा करेंगे हर एक चेन में। यहाँ पर हम एक ही बार इस तरह से करेंगे। पहले राउंड में हमने दो बार किया इस तरह से, दूसरे राउंड में एक ही बार बनाएंगे। और अब हम यहाँ पर आगे, यहाँ पर हमारे पास तीन चेन रह जाए तब तक हम जितने भी सारे हमारे डबल क्रोशे है वो हम एक एक बना लेंगे। तो तीन हो गया, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ और ये दस। दस बार हम डबल क्रोशा बनाएंगे। और अब हमारे पास देखिए एक, दो और तीन चेन रह गई है। तो इसी तरह से जैसे हमने पहले किया था, क्रोशे में दो लूप रहने देंगे, फिर से नेक्स्ट में डालेंगे और फिर से तीनों को एक साथ निकाल देंगे। और अब जो हमारे पास एक चेन बची है इसमें हम एक बार और डबल क्रोशा कर देंगे और राउंड को यहाँ पर जॉइंट कर देंगे। तो ये हमारा दो राउंड कंप्लीट हो गया। और अब हमारे पास जितने भी डबल क्रोशे है इसके ऊपर हम सारे के सारे ऊपर एक एक बनाएंगे। देखिए तीन की चेन के ऊपर हमने तीन की चेन बना ली, नेक्स्ट में डाल करके एक बार डबल क्रोशिया किया और अब हम फिर से नेक्स्ट में करेंगे। तीन की चेन को साथ में गिनेंगे तो ये हमारे तीन हो गए, ये चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ दस, ग्यारह, बारह, तेरह और ये चौदह। ये हमारे पास फोर्टीन डबल क्रोशे रह गए हैं। तो अब हम यहाँ पर तीसरी चेन में डाल करके तीसरे राउंड को जॉइंट कर देंगे। और ये हमने तीन राउंड बनाए, देखिए एक, दो और तीन। तो इसी तरह से फोर्टीन के साथ अब और एक राउंड बनाएंगे, इसमें भी कम या ज़्यादा नहीं करेंगे, तो एक राउंड और बना लेंगे। तो देखिए फोर्टीन के साथ हमने ये दूसरा राउंड बना लिया, तो टोटल हमारे एक, दो, तीन और चार राउंड आ गए। ये हमने फोर्टीन वाला ये बनाया था, इसके बाद और एक बना लिया। तो अब हम यहाँ पर इस राउंड को जॉइंट करेंगे। देखिए तीसरी वाली चेन में डालेंगे और यहाँ से अब हम धागा चेंज कर देंगे, बाजू की किनारी बनाएंगे हम। तो इस पिंक वाले धागे को यहाँ से ही स्टार्ट कर देंगे इस तरह से। अब हम इन दोनों धागों को साथ रखेंगे और नेक्स्ट वाली चेन में डाल करके, देखिए चेन में नहीं डालेंगे, दोनों डबल क्रोशे के बीच में डालेंगे। देखिए यहाँ पर सिंगल क्रोशा बनाया, एक, दो और तीन चेन बनाई और इसी के दो लूप उठा करके स्लिप स्टिच से जॉइंट कर दिया और फिर से दोनों डबल क्रोशे के बीच में डालेंगे और इन दोनों धागों को साथ रखेंगे। देखिए यहाँ पर डालेंगे, चेन में नहीं डाला है हमने, डबल क्रोशे के बीच में डाला है। एक सिंगल क्रोशिया, तीन चेन और इसी के दो लूप उठा करके स्लिप स्टिच से जॉइंट कर देंगे। फिर से यहाँ पर डालेंगे। तो ये राउंड हमारा कंप्लीट इसी तरह से होगा, एक, दो और तीन। फिर से यहाँ पर सिंगल क्रोशिया, फिर से तीन चेन। तो इसी तरह से राउंड पूरे कंप्लीट कर लीजिए। फिर से नेक्स्ट में सिंगल क्रोशिया। तो इस तरह से ये आपकी किनारी आएगी। देखिए हमने आखिरी तक बना लिया है। अब हम यहाँ पर जहाँ पर हमने शुरू किया था इसी के अंदर डाल करके स्लिप स्टिच से जॉइंट कर देंगे राउंड को और यहीं से ही धागा खींच करके काट लेंगे। और इस इस धागे को हम अंदर की ओर ले जा करके इसकी नोट लगा देंगे। देखिए यहाँ से ही अंदर खींच लेंगे। तो ये बाजू हमारी बन करके रेडी हो गई है। और अब हम जब दूसरी बाजू स्टार्ट करेंगे तो यहाँ से स्टार्ट करेंगे। देखिए उल्टी साइड कर देंगे चोली को और यहाँ से शुरू करेंगे। देखिए मैं थोड़ा सा आपको दिखा देती हूँ, बाकी तो सेम जैसे हमने इस साइड वाली बाजू बनाई वैसी ही सेम ये वाली बाजू बनेगी। देखिए ये वाला जो ये हमारा आखिरी डबल क्रोशा है ये सिक्सटीन की लाइन का, तो इसका हम ये वाला डबल क्रोशा उठाएंगे और इसके ऊपर हम एक, दो और तीन चेन बना लेंगे और लूप लेकर के इसी डबल क्रोशे के ऊपर हम डबल क्रोशा बनाएंगे, लेकिन कंप्लीट नहीं करेंगे। और फिर लूप लेकर के इस पहले वाले होल में डालेंगे। देखिए ये वाला होल जो है इसमें डाल करके तीनों को एक साथ निकाल देंगे। फिर से इसी तरह से दो में से एक करेंगे, आगे के दो निकाल दिए, फिर से नेक्स्ट में डाला, फिर से आगे के दो निकाल दिए और तीनों को एक साथ निकाल दिया। और फिर अब हम यहाँ पर दस बार एक एक चेन में अलग अलग डबल क्रोशिया करेंगे। देखिए देखिए हमने दस बार बना लिया डबल क्रोशिया। इसके बाद नेक्स्ट वाली चेन में डाल करके डबल क्रोशिया कंप्लीट नहीं करेंगे। फिर से लूप लिया, फिर से नेक्स्ट में डाला, आगे के दो निकाल दिए, तीनों को एक साथ निकाल दिया। फिर से लूप लिया, इस हॉल में डाला और फिर से दो निकाल दिए। अब ये वाला डबल क्रोशिया देखिए, ये जो हमने सात बनाए थे इसका जो ये पहला वाला डबल क्रोशिया है इसके ऊपर फिर से लूप लेंगे और इस डबल क्रोशे के ऊपर बना लेंगे इस तरह से, दो में से एक कर देंगे। फिर से इसी डबल क्रोशे के ऊपर एक डबल क्रोशिया और राउंड को जॉइंट कर देंगे। पहली वाली चेन में डाल करके स्लिप स्टिच से राउंड को जॉइंट कर दिया। फिर से तीन चेन बनाई और फिर से पहली वाली चेन में डाल करके डबल क्रोशा किया, लेकिन कंप्लीट नहीं करेंगे। फिर से नेक्स्ट चेन में डाला, आगे के दो निकाल दिए, तीनों को एक साथ निकाल दिया। और अब फिर से हमें टेंथ बार डबल क्रोशे अलग अलग चेन में बनाने हैं दस बार। देखिए इसी तरह से तीन हो गए, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ और ये दस। आगे हमारी तीन चेन रहनी चाहिए, दो में से हम एक करेंगे और आखिरी में एक बार डबल क्रोशिया करेंगे। तो इसी तरह से हम डालेंगे, दो में से एक कर देंगे। और अब आखिरी जो हमारी चेन रह गई है इसमें हम एक डबल क्रोशिया करेंगे। और अब हमारी तीसरी चेन में डाल करके स्लिप स्टिच से जॉइंट कर देंगे। फिर से तीन चेन लेंगे और अब हमारे पास चौदह चेन बची है, तो इस फोर्टीन के ऊपर फोर्टीन बार डबल क्रोशिया बना लेंगे और इस तरह से हम दो राउंड बनाएंगे। दो राउंड में हमने यहाँ पर कम किया है, देखिए घटाया है। इसी तरह से ए वाला जो है वो हमारा फोर्टीन के साथ बनेगा और इसके बाद और एक राउंड फोर्टी फोर्टीन के साथ ही बनेगा। हम इसमें कम नहीं करेंगे या तो बढ़ाएंगे भी नहीं। और इसके बाद ये हमारी फ्रिल आएगी। तो इसी तरह से ए वाली बाजू भी आप बना लीजिए।
तो देखिए चोली बन करके कंप्लीट हो गई है और दोनों चीज़ें हम एक साथ बनाएंगे तो वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा। तो इसके लिए हम ये जो बाहर वाला पार्ट है, देखिए ये जो बाहर वाला हिस्सा है वो अलग से बनेगा। हमारी चोली बन करके रेडी हो गई है, लेकिन ये बाहर वाला जो हिस्सा है वो हम अलग वीडियो में दिखाएंगे। इसके लिए हम दूसरा पार्ट बना लेंगे। देखिए इसके लिए तो आशा करते हैं आपको हमारे सिखाने का तरीका समझ आ रहा होगा। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बाजू में आई बेल आइकन घंटे को भी प्रेस कीजिए ताकि मैं जब भी कोई नया वीडियो डालूँ तो इसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। Thank you for watching.